तेकिन हमारे घर में ऐसा है कि जब जिसका मनोगा वो खुद मुझ से कह देगा सबा इब्राहिम ने एक नया व्लॉग शेर किया है जिसमें उन्होंने फान्स के साथ नन्य राजकुमार के बारे में धेल सारी बाते की हैं और इसके साथ ही उन्होंने कुछ ऐसा भी कहा है जिसके बारे में सबा इब्राहिम कई दिनों से बात करने के बारे में सोच रही थी। सबा इब्राहिम ने इस लेटेस व्लॉग में बताया है कि फाइनली वो दिन आ गया जब भाई ने खुद कहा कि वो कुछ दिन तक बेबी के साथ हमारे घर पर रहेंगे सबा इब्राहिम ये बताते हुए काफी खुश नजराई थी सबा ने इस व्लॉग में कहा कि भाई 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 के घर पर अभी पेंट का काम हुआ है जिसकी वज़ा से आखू मैयास हुआ रहे हैं ये चीज़े बेबी के लिए बिल्कुल अच्छी नहीं ऐसे में सबा इब्राहिम ने फैंस को ये बताया कि दीबी का और शोय अपने बेबी के साथ हमारे घर पर रहेंगे सबा ने बताया कि पेंट होने की वज़ा से पूरे तरीके से जब तक घर नहीं बन जाता भाई और भावी बेबी के साथ हमारे फ्लोर पर रहेंगे और मुझे इस बात पर दिल से खुशी है सबा ने कहा कि हम तो हमीशा से ही कहते हैं कि आप लोग कभी भी आ जाओ मेरे घर रहो हम जब नहीं होते हैं तो घर की चाबी भी दे कर जाते हैं पर कुछ लोग हैं जो कहते हैं कि मैं अपने घर में किसी को रोकना नहीं चाहती ये लोग वो हैं जो हमसे नफरत करते हैं इन लोगों को लगता है कि सबा इबराहिम किसी को अपने घर में रुकने नहीं देती हैं हाला कि सबा इबराहिम में इस ब्लॉग में मुस्कुराती गर की हर चोटी बड़ी चीज़ पर सभी का बराबर हक होता है। कि वो अपने भाई भावी या घर के किसी मेंबर को अपने घर में रुकने नहीं देती हैं और इसी को लेकर सभा ने नया ब्लॉग मनाया और ट्रोल्स को करारा जवाब दिया। जुके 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 इएकं बज बास ऽ। झाल झाल